टर्म वन की तैयारी क्या तुम्हारी पूरी हो चुकी है? क्योंकि Commerce Baba की टर्म वन की तैयारी तो पूरी हो चुकी है। यहाँ तुम देख रहे हो मैंने यारी को हाईलाइट किया हुआ है। यहाँ पे टर्म वन में तुम्हारी और मेरी यारी काम में आएगी। मैंने तुम्हारे लिए पूरा कंटेंट तैयार करके रखा हुआ है। क्या 20 days pledge पूरा तैयार है? जी हाँ, टर्म वन की तैयारी के अंदर 20 days pledge पूरा अवेलेबल है। क्या नोट्स पूरे अवेलेबल हैं? जी हाँ। क्या सैंपल पेपर्स अवेलेबल हैं? बिल्कुल। क्या गेस्ट पेपर्स अवेलेबल हैं? जी हाँ, जिस दिन गेस्ट पेपर आएँगे तुम्हें सबसे पहले मिल जाएँगे। क्या मैं उसके अंदर तुम्हारे लिए वर्कशॉप लेके आने वाला हूँ? जी हाँ। अगर टर्म वन की तैयारी में तुम मेरे साथ हो, तुम Commerce Baba के साथ हो, ये यारी फॉलो करना चाहते हो, मैंने तुम्हें डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दे के रखा है और कमेंट बॉक्स में भी लिंक दे के रखा है। आ जाओ, मिलके तैयारी करेंगे, जहाँ ऑलरेडी तुम्हारा पूरा 20 days pledge अवेलेबल है, साथ साथ में तुम्हारे नोट्स अवेलेबल हैं, सैंपल पेपर्स अवेलेबल हैं और जो गेस्ट पेपर आएँगे फ्री ऑफ कॉस्ट आएँगे और तुम्हें वर्कशॉप अटेंड करने को मिलेगी, that too completely free of cost, so that exam से एक रात पहले जो तुम्हारी एंजाइटी होती है वो कंप्लीटली खत्म हो जाए, क्योंकि तुम मेरे साथ बैठे रहोगे live. Accounts, economics, business studies के एग्जाम की एक रात पहले मेरे साथ तुम बैठोगे और वर्कशॉप अटेंड करोगे। तो मिलता हूँ तुमसे, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, जाके सपोर्ट जरूर दिखाना। शुरू करते हैं। मैं गया नहीं हूँ, जो डिस्क्रिप्शन में लिंक है उसमें फ्री वीडियोस भी हैं, जाके एक बार देख लेना ताकि तुम्हें एटलीस्ट पता लग जाए कि तुम कितने ऑसम फैमिली के मेंबर बनने वाले हो। अब शुरू करते हैं। तो नमस्कार मेरे भाइयों, ये जो पूरा मैं तुम्हें कंटेंट करवाने वाला हूँ इसमें एक सरप्राइज एलिमेंट भी है बिल्कुल लास्ट में, और वो मैं लास्ट में जाते जाते तुम्हें करवा के जाऊँगा। तो कोशिश करना कि मेरे साथ पूरा वीडियो देखो, इससे बाहर से कुछ नहीं आना। मैंने पूरी स्टडी करके ये 20 days pledge को बनाया है, एस्टैब्लिश किया है। सो मेक श्योर तुमने इस पूरे 20 days pledge को फॉलो किया है और आगे भी फॉलो करते रहोगे। तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं।
से कचरा निकाल, गाड़ी वाला आया घर से कचरा निकाल।
अच्छा, तो इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स निकालने का सबसे बेसिक मेथड देखते हैं। पहला होता है सिंपल इंटरेस्ट मेथड। इसमें क्या करोगे तुम, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स निकालने के लिए ड्राइंग की अमाउंट लोगे, रेट से मल्टीप्लाई करोगे, रेट हो गया 10% तो दस अपॉन सौ हो गया, 20% हो गया तो बीस, अ, अपॉन सौ हो गया, माफी चाहूँगा ये रहा रेट, ठीक है, तो रेट अपॉन हंड्रेड हो गया into time divided by twelve, क्योंकि 12 महीने अपन लेके चलते हैं, सो मंथ्स में आएगा टाइम आपका और डिवाइडेड बाय 12 मतलब 12 मंथ के हिसाब से अपन ले लेंगे। नाउ ये तो बेसिक चीज हो गई। अब आ जाते हैं प्रोडक्ट मेथड पे। प्रोडक्ट मेथड में क्या होता है, प्रोडक्ट निकाल के करना पड़ता है, तो अपन उसके लिए पहले टोटल प्रोडक्ट निकालते हैं। फॉर्मूला याद रखो बस, उससे ज्यादा मैं कुछ याद करने को अभी के लिए तो नहीं बोल रहा हूँ, देख लो एक बार बस। टोटल प्रोडक्ट रेट अपॉन हंड्रेड चलेगा, बस इसमें क्या होगा, वन बाय ट्वेल्व हो जाएगा। जैसे इसमें मैंने टाइम बाय ट्वेल्व बोला था ना, टाइम उसमें असर्टेन करेंगे। प्रोडक्ट मेथड में स्टैंडर्ड ले लिया जाता है वन बाय ट्वेल्व का टाइम पीरियड, क्योंकि प्रोडक्ट में पूरा मल्टीप्लिकेशन से आंसर आता है। जैसे एक ड्राइंग के बाद बारह महीने बचे तो ड्राइंग इंटू बारह कर दिया, फिर एक ड्राइंग के बाद तेरह महीने, मतलब तेरह बोल रहा हूँ, छह महीने बचे तो ड्राइंग्स इंटू छह, ऐसे करके प्रोडक्ट निकाला जाता है। तो total product rate upon hundred one by twelve, that's it, बस इतना याद रखो। चलो यार, एवरेज पीरियड मेथड भी मैं तुम्हें एक एक करके एक्सप्लेन करना चालू करता हूं, बिकॉज तुम्हें ये आना चाहिए, एटलीस्ट तुम्हें पता होना चाहिए कैसे निकालना है। बिकॉज अगर mcq आ गया कि एवरेज पीरियड निकाल के बताओ कितना है, फंस मत जाना, क्योंकि चालाकी कहीं भी चली जा सकती है। cbse बोले कि एक काम करो, क्वेश्चन वेश्चन छोड़ो, एवरेज पीरियड निकाल के दिखाओ, फिर क्या करोगे मुन्ना, फिर तुम्हारी प्रैक्टिस धरी की धरी रह जाएगी। ऑल तो तब भी तुम्हें आता होगा, बट फिर भी बाबा जी को कंफर्म्ड रहना है कि तुम्हें आता है कि नहीं आता है। तो एवरेज पीरियड मेथड में पहला आता है equal month and regular intervals on monthly basis. ये इक्वल मंथ बेसिस है या regular interval on monthly basis है। पहला आएगा कि अगर आप बिगिनिंग ऑफ एवरी मंथ निकालते हो तो क्या होगा, यानी जनवरी से लेकर दिसंबर इमेजिन करो, जनवरी की पहली तारीख को निकाला, फेब की पहली तारीख को निकाला, मार्च की, अप्रैल की, ऐसे दिसंबर तक हर महीने की पहली तारीख को तुम पैसा निकालते थे। तो इसमें क्या होगा, longest outstanding period average period निकालने के लिए एंड शॉर्टेस्ट आउटस्टैंडिंग पीरियड, मतलब जनवरी वन से तुम गिनना चालू करोगे कितने महीने बचते हैं ईयर एंड तक, यानी इकतीस दिसंबर तक तो बचते हैं बारह महीने। शॉर्टेड, शॉर्टेस्ट आउटस्टैंडिंग पीरियड का मतलब आखिरी बार कब निकाला होगा, वो निकाला होगा फर्स्ट दिसंबर को, आखिरी महीना वही होता है साल भर का। तो वहां से लेके इकतीस दिसंबर यानी साल के एंड तक एक महीना बचता है। तो twelve plus one divided by two, यानी ये यहां पे निकल आया सिक्स पॉइंट फाइव मंथ, ऐसे निकाला जाएगा। ठीक है, एक बार फिर से बोलता हूं, मत परेशान हो, मैं, मैं समझ सकता हूं। लॉन्गेस्ट आउटस्टैंडिंग पीरियड का मतलब सबसे लंबा वक्त कौन सा है, वो जब सबसे पहली बार निकाला होगा पैसा, मतलब जनवरी वन, जनवरी वन से लेकर इकतीस दिसंबर तक गिनना चालू करो, बारह महीने होते हैं टोटल, अपन ने लिख दिया बारह महीने। फिर सबसे शॉर्टेस्ट पीरियड कब होगा, जो सबसे आखिरी बार निकाला होगा, वो होगा दिसंबर वन। दिसंबर वन से साल एंड यानी दिसंबर इकतीस तक कितने महीने बचते हैं, एक महीने। तो भैया बारह प्लस एक डिवाइडेड बाय दो यानी साढ़े छह महीने आ गया। ये एवरेज पीरियड आपका निकल आया। तो आप ड्राइंग्स कैसे निकालोगे, आप पूरे बारह महीने की ड्राइंग्स लिखोगे मल्टीप्लाई बाय ट्वेल्व करके, हर महीने की है ना, तो हर महीने की ड्राइंग्स को मल्टीप्लाई बाय ट्वेल्व कर देना, rate upon hundred into six point five by twelve हो जाएगा, क्योंकि एवरेज पीरियड सिक्स पॉइंट फाइव मंथ है। मैंने आपको बता ही दिया था सिंपल एवरेज मेथड में, सिंपल इंटरेस्ट मेथड जो था उसके अंदर मैंने आपको बताया था कि डिवाइड बाय ट्वेल्व करके आपको चलना है, तो डिवाइड बाय ट्वेल्व अपन ने लिख लिया। अच्छा, मिडिल ऑफ एवरी मंथ में क्या करोगे, फिर से वही longest outstanding period, middle of every month मतलब सबसे पहली बार कब निकाला होगा, पंद्रह जनवरी को। तो पंद्रह जनवरी के बाद मेरे ख्याल से बचते हैं साढ़े ग्यारह महीने, इलेवन पॉइंट फाइव। मैंने इलेवन पॉइंट फाइव बहुत गंदा लिखा है, मैं एक बार फिर से लिखूंगा, आ, थोड़ा सा छोटा करके, ठीक है। चलो देखो जरा, इलेवन पॉइंट फाइव मंथ बचेंगे, ठीक है, ये इलेवन पॉइंट फाइव लिख दिया। फिर आएगा शॉर्टेस्ट आउटस्टैंडिंग पीरियड, सबसे आखिरी बार कब निकाला होगा, वो निकाला होगा पंद्रह दिसंबर को। अब अगर पंद्रह दिसंबर को निकाला होगा तो जीरो पॉइंट फाइव मंथ बचेंगे, यानी eleven point five plus zero point five divided by two, छह महीने, यानी ये छह बाय बारह का एवरेज पीरियड आ गया। लो कितना सिंपल है, तुम पढ़ना ही नहीं चाहते हो, बाबा जी हैं यहां पढ़ाने के लिए, क्या को टेंशन ले रहे हो। अच्छा लग रहा हो लाइक कर देना वीडियो को और कमेंट करना बंद मत करना। लाइक ऐसे भरा भर कमेंट आने चाहिए कि मेरे को भी लगे कि सपोर्ट पूरा है। और चैनल सब्सक्राइब करने के लिए बोलने की बात है क्या? एंड ऑफ एवरी मंथ समझाऊं क्या? चलो ठीक है। लॉन्गेस्ट आउटस्टैंडिंग पीरियड, अब भैया लॉन्गेस्ट आउटस्टैंडिंग पीरियड मतलब पहली बार कब निकाला होगा? अगर एंड ऑफ एवरी मंथ है तो पहली बार निकाला होगा थर्टी फर्स्ट जनवरी को। तो थर्टी फर्स्ट जनवरी के बाद जहां तक मुझे लगता है ग्यारह महीने बचते हैं आ, साल एंड होने तक, ठीक है। शॉर्टेस्ट पीरियड कब निकाला होगा? सबसे आखिरी बार कब निकाला होगा? साल के एंड में thirty first December, because end of every month है। तो तब कितने बचेंगे? जीरो महीने, ग्यारह प्लस जीरो साढ़े पांच, साढ़े पांच बाय बारह, खत्म कहानी। मंथ गिनने हैं बस तुम्हें। फिर बात करें बिगिनिंग ऑफ एवरी क्वार्टर की। मुझे मालूम है यहाँ पे तुम्हारे आत्मा को एकदम से सदमा लगना चालू हो जाएगा, क्योंकि क्वार्टर का मतलब क्या होता है। देखो भैया, क्वार्टर का मतलब होता है ये पूरे जो बारह महीने हैं इसको चार पार्ट में डिवाइड कर दो, तो फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, मतलब हर एक क्वार्टर तीन महीने का होता है। जनवरी फरवरी मार्च का एक क्वार्टर, अप्रैल मई जून का एक क्वार्टर, जुलाई अगस्त सितंबर का एक क्वार्टर, अक्टूबर नवंबर दिसंबर का एक क्वार्टर, ऐसे चार क्वार्टर होते हैं, ठीक है। अब हुआ क्या, उनने बोला है लॉन्गेस्ट आउटस्टैंडिंग पीरियड। तो पहला क्वार्टर कब चालू होता है? फर्स्ट जनवरी को। फर्स्ट जनवरी से अगेन इकतीस मार्च तक अगर अपन देखें तो फिर बचते हैं बारह महीने। और आखिरी क्वार्टर कब चालू हुआ होगा? लास्ट क्वार्टर अक्टूबर नवंबर दिसंबर, फर्स्ट अक्टूबर से चालू हुआ होगा। मेरे को मालूम है तुम्हें नहीं आएगा, चलो लिखना चालू करें ताकि तुम और मैं साथ में देख सकें और ऐसा ना लगे कि मैं ही पढ़ा रहा हूं और तुम पढ़ने में इंटरेस्टेड नहीं हो। So let's do it all together. चलो देखो, यहां पे जैन लिखा मैंने, फेब लिखा, यहां पे मार्च लिखा, ठीक है, मत परेशान हो। अप्रैल लिखा, मई लिखा, जून लिखा, फिर लिखा जुलाई, अगस्त, सितंबर और लास्ट लिखा अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर। नाउ इस पूरे क्वेश्चन में डिफरेंट क्या है कि आपको क्वार्टर में निकालना है। बिगिनिंग यहां पे लिखा हुआ है बिगिनिंग ऑफ एवरी क्वार्टर, मतलब जनवरी को निकालोगे, फिर अप्रैल को निकालोगे, फिर जुलाई को निकालोगे, फिर अक्टूबर को निकालोगे, बस बिगिनिंग ऑफ ईच क्वार्टर निकालोगे। तो पहली बार कब निकाला होगा? फर्स्ट जनवरी। अब साल तो एक ही बार खत्म होता है ना, थर्टी फर्स्ट दिसंबर, तुम कुछ भी कर लो कैलेंडर थोड़ा ना चेंज हो जाएगा। तो अगर मैं फर्स्ट जनवरी को पहली बार निकाला होगा, क्योंकि लॉन्गेस्ट पीरियड लेना है अपन को, तो उसके बाद थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक कितने महीने बचे होंगे मेरे भाइयों? बारह महीने। आखिरी बार कब निकाला होगा? इस क्वार्टर में। इस क्वार्टर में कब? फर्स्ट अक्टूबर को निकाला होगा, क्योंकि भैया क्वार्टर के हिसाब से देखना है, महीने के हिसाब से नहीं देखना है। तो अक्टूबर को निकाला होगा तो अक्टूबर से कितने महीने बचते हैं? तीन महीने, साल के एंड होने तक, थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक। तो बारह प्लस तीन साढ़े सात महीने आ गया, यानी यहाँ पे जब हम लिखेंगे तो साढ़े सात बाय बारह लिखेंगे। और जब टोटल ड्राइंग्स निकालोगे ना तो चार बारी ड्राइंग्स किए हैं, तो यानी मतलब जो भी पर क्वार्टर ड्राइंग्स है मल्टीप्लाइड बाय फोर करके आंसर निकालना, क्योंकि पर क्वार्टर है और चार बारी निकाली है मैंने। तब बारह से मल्टीप्लाई क्यों किया था? बिकॉज हर महीने निकाल रहा था। इस बार मैंने चार बारी निकाली है, इसलिए ड्राइंग्स, टोटल ड्राइंग्स निकालने के लिए मल्टीप्लाई बाय फोर करके टोटल ड्राइंग्स निकालना, तब तुम्हारी टोटल ड्राइंग्स आएंगी। जैसे हर बार तुमने पांच हजार निकाले, कितनी बार निकालेंगे? चार, तो चार से मल्टीप्लाई करके टोटल ड्राइंग्स कितनी निकल के आएंगी? ट्वेंटी थाउजेंड। ऐसे याद रखना जरूरी है। अच्छा, एंड ऑफ ईच क्वार्टर में क्या करोगे? अगेन जैन से लेके कब तक? जैन फेब मार्च, ठीक है, अप्रैल मई जून तक, अगेन जुलाई से लेके जुलाई अगस्त सितंबर तक, सितंबर के बाद क्या आता है अक्टूबर, अक्टूबर से लेके दिसंबर, हो जाता, हो जाता कभी कभार। तो at the end of, uh, each quarter बोला है, ये लिखा हुआ है एंड, तो कैसे करोगे, सबसे पहले मार्च में निकाला होगा, मार्च से लेके दिसंबर 31 तक अगर मैं चलूं तो मेरे ख्याल से बचते हैं 9 महीने, तो ये लिख लिया 9 महीने। एंड ऑफ ईच क्वार्टर आखिरी निकाला होगा दिसंबर की आखिरी तारीख को, तो वहाँ से बचते हैं 0 महीने 0, तो ये आ गया आपका 4.5 मंथ, जहाँ पे आपने ये लिख दिया। यहाँ पे टोटल ड्राइंग्स भी कैसे आई होंगी, मल्टीप्लाइड बाय 4 करके, क्योंकि साल में सिर्फ 4 बार ही निकाला है। तो मेरे भाइयों चलो क्वार्टर वाली बात भी एक बार लास्ट वाला भी कर लेते हैं, ये जो मिडिल ऑफ क्वार्टर है, वरना तुम बोलोगे यार समझ में नहीं आया, अब चोट हो गई ना यहाँ पे अपनी। चलो देखो देखो यार, जनवरी, again February and then March, again then April, May और June, again then July, August and September, and last October, November and December. अब तुम्हें पता होगा दिसंबर 31 आखिरी डेट होती है। इन्होंने बोला मिडिल ऑफ ईच क्वार्टर, यानी सबसे पहले प-, फरवरी में निकाला होगा, और फेब भी कब, 15 फरवरी को निकाला होगा। क्यों? बिल्कुल क्वार्टर के मिडिल में, क्वार्टर के मिडिल में मतलब डेढ़ महीना इधर डेढ़ महीना इधर, 3 महीने है ना, तो डेढ़ बिल्कुल बीच में, यानी 15 फरवरी के बाद गिनना चालू करूँ तो फरवरी आधा हो गया, ये मिला के 9 महीने और ये 10वां महीना और आधा, यानी 10.5 महीने, तो अपन ने लिख दिया 10.5 प्लस लास्ट क्वार्टर देखेंगे, बिकॉज यहाँ पे बोला हुआ है शॉर्टेस्ट आउटस्टैंडिंग पीरियड, तो नवंबर 15 को निकाला होगा। अब 15 नवंबर में नवंबर आधा और बाकी दिसंबर, यानी डेढ़ महीना डिवाइडेड बाय 2, यानी बारह बाय दो, यानी 6 महीने। ये आ गया 6 महीने। तो वही ड्राइंग्स कैसे निकालेंगे, मल्टीप्लाई बाय 4 करके रेट अपॉन 100, और ये सिक्स बाय ट्वेल्व हो जाएगा। मतलब मेरी बात सिंपल है, ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं करना चाहूँगा मैं। तुम्हें ये ड्राइंग्स के मेथड्स आने चाहिए, क्योंकि cbse अगर कहीं तुम्हारे मजे ले सकता है या कंफ्यूज कर सकता है तो वही यही कॉन्टेक्स्ट है। Instead of giving you a question वो भी बन जाएगा, अगर वो नहीं भी देता है तो वो क्या देगा, निकालने के लिए दे देगा कि बताओ कैसे निकाला जाता है। आ, एजर्शन में पूछ सकता है, mcq में पूछ सकता है, तुम्हें बनना चाहिए। लिखवा के ले लो, एक क्वेश्चन इसमें से आना ही है कि सैलरी और कमीशन या फिर rent paid to a partner कैसे किया जाता है। सो ये चीज तो तुम्हें पता होना चाहिए कि अगर पार्टनरशिप एग्रीमेंट यानी पार्टनरशिप डीड प्रोवाइड करता, हाँ एक चीज तो पता नहीं भूल गया, पार्टनरशिप एग्रीमेंट भी अगर बोलता है तो भी यस होगा answer. If partnership agreement says तो क्या आप दोगे? हाँ, because partnership agreement is actually partnership deed. वो तुम्हें पता होना चाहिए, मैंने बताया नहीं था, मेरे को बार बार ये था कि मुझे बताना है बताना है, बट भूल गया था मैं। चलो ठीक है, कोई बात नहीं। So, uh, commission as a percentage of net profit, पहला कैसा होता है, सैलरी कमीशन की, कमीशन की बात कर लेते हैं। तो commission as a percentage of net profit before charging such commission. अगर बिफोर चार्जिंग का क्वेश्चन आता है तो net profit before commission into rate of commission upon 100 करके बहुत सिंपल तरीके से निकाल लो। लेकिन अगर वही चीज आफ्टर चार्जिंग आती है तो पूरा का पूरा सेम रहेगा, बस 100 प्लस रेट ऑफ कमीशन हो जाएगा, इतना डिफरेंस आएगा। Commission as a percentage of net profit after charging. So after charging में ये चेंज जरूर कर देना, नॉर्मल बस upon 100 plus rate of commission हो जाएगा। हाँ, इसमें नेट प्रॉफिट बिफोर कमीशन था, ऑब्वियसली इसमें नेट प्रॉफिट आफ्टर कमीशन ही लेंगे बिकॉज क्वेश्चन में वही दिया रहेगा। देखो ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड मत बनाओ चीजों को, इसमें तुम्हें सिंपल ये तरीके से याद रखना है। दो तरह का क्वेश्चन आ सकता है, एक जिसमें बिफोर कमीशन का नेट प्रॉफिट दिया है, एक जिसमें आफ्टर कमीशन का नेट प्रॉफिट दिया है। अगर आफ्टर कमीशन नेट प्रॉफिट लिखा दिख जाए तो नीचे 100 प्लस रेट ऑफ कमीशन होगा आफ्टर के कारण, लेकिन अगर बिफोर है तो simple rate of commission into 100 करके आंसर निकाल लेना। फिर ये वाला नोट जो अधिकतर लोगों का mcq गलत करवाता है, करवाता आया है, मैं नहीं चाहता तुम गलत करो। तो इसमें बोला गया charges such as interest on partner loan, जो पार्टनर को आप इंटरेस्ट पे करते हो या मैनेजर को सैलरी दे देते हो या मैनेजर को कमीशन वगैरह दे देते हो, must be deducted from profit before transferring it to P and L appro. Even अगर इंटरेस्ट ऑन कैपिटल चार्ज है, इवन अगर कमीशन को भी चार्ज जैसे ले लिया है कि भैया पार्टनर को कमीशन तुम चार्ज जैसे दे रहे हो, like anything that is a charge, उसको तुम्हें सबसे पहले माइनस करना है प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट से, और उसके बाद जो नेट प्रॉफिट बचेगा वो पी एंड एल एप्रो में जाएगा। जैसे सैलरी को चार्ज की तरह दे रहे हो, चाहे प्रॉफिट हो चाहे लॉस हो, चार्ज की तरह सैलरी पे करनी है, तो वो सब माइनस करने के बाद फिर तुम्हें बाकी amount P and L appro में ट्रांसफर करना है। सो चाहे इंटरेस्ट ऑन पार्टनर लोन हो, ये तो बाय डिफॉल्ट जो है ये चार्ज होता है, बाय डिफॉल्ट चार्ज है, तो ये हो गया। बाकी मैंने मैनेजर सैलरी कमीशन बता दिया, इनको तुम्हें पहले क्या करना है, माइनस करना है, एंड then जो प्रॉफिट तुम्हारा बचेगा, भले पी एंड एल अकाउंट मत बनाओ, कोई जरूरत नहीं है क्योंकि ऑब्वियसली mcq बेस्ड है, तो तुम्हें क्या करना है, इनको माइनस करके पी एंड एल एप्रो का फाइनल फिगर निकालना होता है। फिर से बोल रहा हूं अंग्रेजी में, any charge that is deductible, कोई भी चार्ज जो डिडक्टेबल है उसको माइनस करो, फिर वो बैलेंस जो बचता है वो पी एंड एल एप्रो में जाता है। ये भी क्वेश्चन आ सकता है, इसलिए बार बार इतना एम्फेसाइज कर रहा हूं, मेरे भाई हो सुन लेना, ठीक है। चलो, rent paid to a partner, अगर तुम कोई भी रेंट पे कर रहे हो और अगर वो चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट है, देखो rent paid to a partner is always a charge against profit, ये तुम्हें पता होना चाहिए। अगर तुमने कोई भी रेंट पे किया है पार्टनर को तो वो एक तुम्हारी फिक्स्ड लायबिलिटी काइंड ऑफ है या फिक्स्ड पेमेंट काइंड ऑफ है, फिक्स्ड एक्सपेंस काइंड ऑफ है, तो वो भी एक चार्ज की तरह होता है। अगर नहीं पता था तो अब पता है। हाँ, पार्टनर को सैलरी दे दो अप्रोप्रिएशन हो गया, कमीशन दे दो अप्रोप्रिएशन हो गया, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल दे दो अप्रोप्रिएशन हो गया। लेकिन अगर आप रेंट पे कर रहे हो, इंटरेस्ट ऑन, uh, लोन पे कर रहे हो पार्टनर को, तो ये चार्जेस होते हैं और इनको माइनस करने के बाद ही पी एंड एल एप्रो आता है। ऐसे मैंने questions देख रखे हैं। अच्छा, interest on loan to a partner, इस पर सेक्शन 3 सब सेक्शन डी आता है और इंडियन पार्टनरशिप एक्ट के अकॉर्डिंग, और अगर पार्टनरशिप डीड साइलेंट भी है तो तुम्हें 6% तो देना ही देना है बेयर मिनिमम, वो, वो मैं तुम्हें बता चुका हूं। Now sharing profit and loss में, आ, बहुत सारी चीजें हो सकती हैं, जैसे एक फिक्स्ड रेशियो हो सकता है one is to one, two is to one, three is to one, कुछ भी। कैपिटल का रेशियो भी हो सकता है, जैसे कैपिटल है 50,000 50,000 तो वन इज टू वन का रेशियो हो गया, आ, टू लाख वन लाख तो टू इज टू वन का रेशियो हो गया, फाइव लाख टेन लाख तो फाइव इज टू टेन का यानी, आ, वन इज टू टू का रेशियो हो गया, कर सकते हो तुम। इक्वल रेशियो हो सकता है, या फिर ये चीज division of profit and loss in separate ratio. Separate ratio मतलब प्रॉफिट को अलग रेशियो में, लॉस को अलग रेशियो में, ये भी होता है, मतलब वैसे तो नहीं होता बट ठीक है, याद रख लेना तुम। तो मेरे भाइयों वेट करो, अब मैं तुम्हें गुडविल भी करवाने वाला हूं, फिर इसके प्रैक्टिकल्स भी कुछ हैं जो मुझे इंपॉर्टेंट लगते हैं, फंडामेंटल्स के तुम्हें करने चाहिए, वो भी मैं तुम्हें करवाने वाला हूं। काफी सारा कंटेंट है अभी। इसके बाद भी मेरा एजेंडा है कि तुम 100% तैयारी करके जाओ Commerce Baba के साथ और कोई भी ऐसी चीज ना हो जो तुम छोड़ दो। तो फिर टेंशन मत लो, वेट करो, आ रहा है आगे का कंटेंट भी, परेशान नहीं होना, पढ़ाई पूरी करना। और हां, ये पूरी पीडीएफ डाउनलोड करना मत भूलना, क्योंकि तुम्हें इसका पूरा कंटेंट इस पीडीएफ के अंदर मिल जाएगा। तो तब तक के लिए बहुत सारा प्यार और धन्यवाद।